Hello and welcome to Daily English with me. Today we are going to learn 10 very interesting phrases. So guys, please watch the video till the end. Let's have a look. तुम अपना गुस्सा मुझ पर क्यों उतार रहे हो? तो फ्रेंड्स इसे हम बोलेंगे why are you venting your anger on me. Vent out का मतलब होता है बाहर निकालना। Why are you venting your anger on me. या फिर आपको ऐसा बोलना हो अपना गुस्सा मुझ पर मत निकालो, then you can say don't vent your anger on me. Let's see the next sentence. मुझे संगीत की कोई समझ नहीं है। इस तरह के सेंटेंसेस हम कई बार बोलते हैं कि उसे इस बात की बिल्कुल भी समझ नहीं है या फिर उसे इस बात की बहुत अच्छी समझ है। तो समझ होना इसे इंग्लिश में बोलते हैं have an eye for. Have an eye for. जैसे कि मुझे संगीत की कोई समझ नहीं है तो इसे हम कुछ ऐसा बोलेंगे I don't have an eye for music. या फिर उसे कपड़ों की बहुत अच्छी समझ है, ऐसा बोलना हो तो इसे हम बोलेंगे she has an eye for clothes. Have और has according to subject change होगा, यहाँ पे शी है इसलिए हैज़ हमने यूज़ किया। She has an eye for clothes. Next sentence है फ्रेंड्स हमारा, कई बार हम काम करके बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, हमें हिम्मत या ताकत नहीं होती किसी काम को करने की, तो इसके लिए इंग्लिश में एक फ्रेज है feel up to. For example, अगर तुम्हें खाना बनाने की ताकत नहीं है तो हम बाहर जाकर खाना खाते हैं। इसे हम कुछ ऐसा बोलेंगे if you don't feel up to cooking let's eat out. Eat out का मतलब होता है होटल में या फिर बाहर जाकर खाना खाना। If you don't feel up to cooking, अगर तुम में खाना बनाने की ताकत नहीं है, लेट्स ईट आउट, बाहर जाकर खाना खाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, मैंने यह फेरी वाले से खरीदा। I bought it from the hawker. Hawker का मतलब होता है फेरी वाला, जो कि गली मोहल्ले में अपनी साइकिल पे या फिर लॉरी पे सामान बेचने के लिए आता है, उसे पैडलर भी बोला जाता है। नेक्स्ट सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, बहुत देर तक बाहर मत रहो। इसे हम बोलेंगे don't stay out late. Don't stay out late. Next है, मैं और मेरी सास की आपस में अच्छी बनती है। ऐसे हम बहुत बार बोलते हैं कि उन दोनों की बहुत अच्छी बनती है या फिर उसकी और मेरी बहुत अच्छी बनती है। तो इस अच्छी बनने को इंग्लिश में बोलते हैं get along with. I and my mother in law get along with each other. I and my mother in law get along with each other. Let's move next one. मुझे खबर देते रहो। तो इसे हम बोलेंगे keep me posted. Keep me posted, या फिर सिंपली हम ऐसा भी बोल सकते हैं keep me informed. Next sentence है, मैं इसका बिल पे करूँगी। सपोज आप कोई बाहर रेस्टोरेंट में खाना खाने गए हो और आपको ऐसा बोलना हो मैं इसका बिल पे करूँगी, तो आप ऐसा बोल सकते हो इट्स ऑन मी। मतलब आप आई विल पे इसकी जगह पे इट्स ऑन मी आप बोल सकते हो इट्स ऑन मी।
Let's see the next sentence. हमें इस मुसीबत का सामना करना पड़ेगा। सामना करने को इंग्लिश में बोला जाता है कॉप, मीन्स डट कर मुकाबला करना। We will have to cope with this trouble. We will have to cope with this trouble. Next sentence है फ्रेंड्स हमारा, वह एक आस्तीन का सांप है। आस्तीन का सांप, इसे इंग्लिश में बोला जाता है a snake in the grass. He is a snake in the grass.